Hello dear friends, welcome to exam Guru ji. 50 part हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो हमारे देखिए पूरे ही 50 पार्ट हो चुके हैं। अगर आप 50 मल्टीप्लाई 30 करेंगे तो हमारे जो यहाँ पर total question number of question बन रहे हैं वो 1500 से भी ज़्यादा क्वेश्चन हमने 50 पार्ट में डिस्कस कर लिए हैं। वेरी इंपॉर्टेंट सीरीज रही है ये। हो सकता है कि ये सीरीज कंटिन्यू रहेगी क्योंकि हमने जो आपको बताया था वो 3500 क्वेश्चन थे फिफ्टी पार्ट में, लेकिन फिफ्टी पार्ट में वो कंप्लीट होना मुश्किल था, इसलिए हम थर्टी थर्टी क्वेश्चन ही डिस्कस कर रहे थे। तो इस सीरीज़ को देखते हैं हम कंटिन्यू कर पाते हैं हम, क्योंकि हमें एक बेसिक लेवल की जो सीरीज़ है वो शुरू करनी है। तो देखते हैं ये भी कंटिन्यू रहे तो वो भी अच्छा है। तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, प्रथम हुण आक्रमण कब हुआ था? जो हुण थे वो एशिया के खाना बदोश जाति थी। तो ये जो इन्होंने भारत पर पहला जो आक्रमण किया था वो किया था चार सौ अट्ठावन ईस्वी एडी में, ईस्वी या फिर एडी में इन्होंने भारत पर पहला आक्रमण किया था। और जो मथुरा है वहाँ पर इनके सिक्के भी मिले हैं। तो इस चीज़ को भी आप याद रखिए क्योंकि इससे भी आपका क्वेश्चन जो है पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, औरंगजेब जो कि एक मुगल सम्राट था का निधन किस सन में हुआ था? अब देखिए यहाँ पर दो हमारे क्वेश्चन बनते हैं, एक तो जो उसका जो वर्थ है वो कहाँ हुआ था, एक उसकी मृत्यु कब हुई थी, जन्म और मृत्यु। अगर आप इसके डेट ऑफ बर्थ की बात करेंगे तो वो 24 अक्टूबर 1618 ईस्वी में इसका जन्म हुआ था। इसकी मृत्यु की अगर आप बात करेंगे तो वो 3 मार्च 1707 में इसकी मृत्यु हुई थी। ऑप्शन सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं, वर्ष 1870 में भारतीय सुधार संघ के स्थापक कौन थे? Who was the founder of the Indian Reform Association? Indian Reform जो I R A है उसके जो फाउंडर थे वो कौन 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 थे? तो उसके जो फाउंडर थे वो केशव चंद्र सेन थे। केशव चंद्र सेन थे इनके जो संस्थापक इनके फाउंडर थे या फिर प्रथम अध्यक्ष जो थे वो यही थे। तो इसको आप याद रखिए, 1870 अक्टूबर की बात आई है, 29 अक्टूबर की बात आई है। अगला क्वेश्चन देखिए, article 222 of the Indian constitution transfer of जज from one high court to another deals with. अब ये क्वेश्चन हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था, लेकिन ये वहाँ पर कुछ और क्वेश्चन था, यहाँ पे कुछ और था। तो ये केंद्र से रिलेट करता है भाई, केंद्र सरकार से रिलेट करता है। वहाँ पे मैंने आपको बहुत सारी इसके बारे में जानकारी दी थी, तो यहाँ पे थोड़ा बहुत क्वेश्चन बन रहा था इसलिए हम इसको डिस्कस कर रहे थे। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which of the following state does not have a bicameral legislature. So जो गुजरात है वो नहीं है, बाकी ये तीनों जो है वो हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, Which of the following is does at a stock exchange. Stock exchange पर इनमें से क्या होता है? स्टॉक एक्सचेंज में इनमें से जो होता है वो securities are bought and sold. Securities जो होती है वो खरीदी और बेची जाती है। ऑप्शन सी हमारा स्टॉक एक्सचेंज में यही होता है, बाकी कुछ और नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, टू गेट यूनिफॉर्म कलर, आपको अगर यूनिफॉर्म एक समान कलर चाहिए तो terracotta is burnt at a temperature that lies in the range of. Terracotta जो होता है कौन सी रेंज में आपको जलाना होता है? सो टेराकोटा जो होता है उससे अगर आपको एक समान कलर चाहिए तो उसको आपको जलाना होता है 1100 से लेकर 1200 डिग्री सेल्सियस पर आपको उसको जलाना होगा, तब जाकर आपको एक समान कलर मिलेगा। अगला देखिए, which one of the following is not defect in bricks. Bricks में यहाँ पे चार डिफेक्ट दिए गए हैं, कौन सा नहीं है वो हमें बताना है कि भाई कौन सा डिफेक्ट जो होता है वो नहीं होता है। तो जो डिफेक्ट नहीं होता है वो होता है वेज कट। वेज कटर जो जो होता है ये ब्रिक्स में नहीं होता है। अंडर बर्निंग ये होता है, ओवर बर्निंग हो जाएगी भाई, ब्लैक कोर, ये देखिए चार डिफेक्ट हैं, लेकिन ये वेज हमने नाम नहीं सुना है, बाकी ये तीन चार तो हमने सुने हैं कि भाई बहुत ही ज़्यादा हमारी जो है गर्म हो गई है ब्रिक, जल गई है, या फिर बहुत ही कम ताप है, तो ब्लैक कोर भी ये नाम सुना हुआ है हमने, बाकी वेज नहीं सुना हुआ है। अगला देखिए, which lime is most suitable for white washing. White washing के लिए कौन सा लाइम जो होता है वो सूटेबल होता है? Quick lime. अब अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following market form of timber is in round और rectangular form having diameter और side less than three hundred M M and used as a compression member in building in vertical position. देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है ये। एक ऐसा लकड़ी का टुकड़ा, एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ, एक भाई एक लकड़ी का ऐसा टुकड़ा जिसका जो डायमीटर होता है, यहाँ पे देखिए डायमीटर 300 से क्या होता है, कम होता है, उसको आप कंप्रेशन मेंबर, कंप्रेशन मेंबर कौन सा होता है, हमारा कॉलम होता है, यानी कि वर्टिकल पोजीशन, कॉलम जो होता है वर्टिकल में होता है, उस तरह से आप इसको यूज़ कर सकते हैं, वो पोस्ट होती है। डी हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, the quantity of dryer in is limited to in paint. जो ड्रायर होता है उसकी क्वांटिटी जो होती है वो 8 से 10% होती है पेंट में। ऑप्शन 8 दिया गया है, ऑप्शन बी आंसर बन जाएगा। सो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, to produce a green colour किसमें, पेंट में, द पिगमेंट आप कौन सा ऐड करते हैं। देखिए पिगमेंट से आपको क्वेश्चन कई बार पूछा गया कि भाई the dash component is use for colouring, तो पिगमेंट जो होता है वो कलरिंग के लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि ग्रीन कलर आपको चाहिए तो आपको कौन सा पिगमेंट ऐड करना पड़ेगा। तो उसके लिए दो पिगमेंट होते हैं, एक तो होता है कॉपर सल्फेट, दूसरा होता है क्लोराइड। यहाँ पे कॉपर सल्फेट दिया गया है तो इसलिए हमारा आंसर ए आंसर बन जाएगा।
अगला देखिए, द कंप्रेसिव स्ट्रेंथ किसकी, थर्मोकोल रेंज बिटवीन। थर्मोकोल जो होता है उसकी कंप्रेसिव स्ट्रेंथ कितनी होती है, 110 से 145 होती है। 110 से 145 यहाँ पर दिया गया है, वैसे 111.7 से 14.4 दिया गया, लेकिन ये होती है, इसको आप याद कर लीजिए। यहाँ पे न्यूटन में तो हमारा दस होगा, 10 से लेकर 14.5 होगा, लेकिन यहाँ पे मैंने आपको 110 से लेकर 145 से बताया, वो केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में बताया है। अगला क्वेश्चन देखिए, soil type which have significant influence of water content is compaction process के लिए। कंपैक्शन प्रोसेस के लिए क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए? जो कंपैक्शन की प्रोसेस होती है उसके लिए क्ले जो होती है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, इन्फ्लुएंस होती है पानी के साथ। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा था, which of the following is not attribution to the phenomena of consolidation of soil. भाई किसका योगदान नहीं होता है कंसोलिडेशन ऑफ सॉइल के फिनोमिना में? तो देखिए यहाँ पर ए स्टेटमेंट क्या बोल रही है, occur when soil is loaded with external load या फिर सेल्फ वेट जो होता है। बिल्कुल सही बात है। ये आपको कब देखने को मिलती है, जब हमारा सॉइल जो होता है उस पर कोई एक्सटर्नल लोड लग रहा होता है या फिर सेल्फ वेट जो होता है उसकी वजह से जब हमारा सॉइल जो होता है बिल्कुल ही पूरी तरह से क्या होता है, गीला होता है। ये एक टाइम प्रोसेस है, टाइम पर डिपेंड होने वाली है कंसोलिडेशन, लेकिन कंपैक्शन जो है वो नहीं है। कंपैक्शन जो है इसमें ये आंसर नहीं होगा हमारा, ये फिनोमेना जो होता है इसका योगदान नहीं होता है। डी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, for which type of soil and situ geotechnical testing method that is कौन सा, vane shear test is used. Vane shear test जो होता है वो किसके लिए यूज होता है, सोन सॉइल, यहाँ पे ऑप्शन बी हमारा आंसर हो जाएगा, इसके लिए यूज होता है। वैसे यहाँ पे सोन तो नहीं है, लेकिन मुलायम सॉफ्ट मिट्टी जो होती है उसके लिए किया जाता है। ऑप्शन बी हमारा आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, while designing the retaining walls the maximum pressure at the base slab should not exceed the dash of the soil. So जो होता है वो सेफ बेयरिंग कैपेसिटी से एक्सीड नहीं होना चाहिए। डी हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, if the soil is expensive type like black cotton soil, black cotton soil जो होती है वो एक्सपेंसिव होती है, then the best foundation type वो कौन सी होती है, तो वो अंडर रीमड पाइल ही होती है, रीमड पाइल ही होती है बेस्ट। अगला देखिए, barometer is instrument use for measuring. Barometer एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि इसको मेजर करता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है इसको ये मेजर करता है।
नेक्स्ट देखिए, which of the following mouthpiece is having maximum coefficient of discharge. So maximum जो कोएफिशिएंट ऑफ डिस्चार्ज होता है वो कन्वर्जेंट इसके पास होता है। ऑप्शन बी हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, इफ द रेनॉल्ड नंबर जो है वो मोर देन है five into ten raise to power five, the boundary layer जो होती है उसको आप क्या बोलते हैं? एक तो बाउंड्री लेयर जो होती है लेस देन होती है, एक मोर देन होती है। हमसे मोर देन का केस पूछा गया है तो हमारा आंसर टर्बुलेंट हो जाएगा, यहाँ पर टर्बुलेंट आंसर होगा। लेकिन लेमिनार के लिए लेस देन वाला केस होता है, वैसे वैल्यू दोनों के लिए सेम रहती है, five into ten raise to power five. So B हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला देखिए, the abrasion resistance of mineral aggregate used for concrete making is usually measure using which of the following test method. किस टेस्ट मेथड को आप यूज करके कर सकते हैं? सो ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन भी हम कई बार डिस्कस कर रहे हैं। यार कमेंट बॉक्स में कुछ तो कमेंट कर दिया करो कि भाई इसका आंसर ये होगा। दो तीन स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि कमेंट करते हैं, बाकी कोई नहीं करता है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which of the following represent the smallest size of fine sand. Fine sand जो होता है उसका स्मॉलेस्ट साइज जो होता है वो कितना होता है? तो वो होता है ऑप्शन बी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर हो जाएगा। सैंड का जो साइज होता है सभी को पता है कि भाई zero point zero seven five से शुरू होकर फोर पॉइंट सेवन फाइव तक इसका साइज चलता है। तो ये मिनिमम जीरो पॉइंट जीरो सिक्स भी आपको एग्जाम में कई बार दे देता है। सिल्ट का साइज जो होता है वो इससे छोटा ही होता है। और अगला क्वेश्चन देखिए, sand requiring a high water cement ratio belong to. एक ऐसा सैंड जिसको बहुत ही ज़्यादा वाटर सीमेंट रेशो लगता है वो किस के जोन में आता है? जोन वन टू थ्री फोर किस में आता है? तो वो जोन चार में आता है, इसमें सबसे ज़्यादा पानी लगता है। जोन चार जो होती है इसमें फाइन सैंड हमारा आता है एंड जोन वन जो होती है उसमें कोर्स सैंड आता है। अगला क्वेश्चन देखिए, the impurities of mixing water which affect the setting time and strength of concrete, तो वो कौन सा होता है? तो वो होता है sodium carbonate and bicarbonate. Option C हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, the process is not used in manufacturing of concrete. Manufacturing of concrete के लिए कौन सी प्रोसेस यूज नहीं होती है?
सो मैन्युफैक्चरिंग के लिए ट्रांसपोर्ट की प्रोसेस जो है यूज नहीं होती, क्योंकि ये तो आपको पता है जब भी आपको कास्टिंग करनी होती है उसके पहले ही ये प्रोसेस यूज होती है। ट्रांसपोर्ट करना है, बैचिंग मिक्स करेंगे भाई, मिक्स करना भी होता है, फिर रिमूविंग करना भी होता है। तो ये सी हमारा इस क्वेश्चन के लिए आंसर बन जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, the rich cement mortar are more liable to cracking as compare to lean mortar because rich mortar have. Rich mortar जो होता है उसके पास क्या होता है ऐसा, उसके पास हाई श्रिंकेज होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is not an accelerator in making concrete. Accelerator जो होता है वो कौन सा नहीं होता है, नॉट एन एक्सेलरेटर। तो जो एक्सेलरेटर होता है, अगर आप इसको सीमेंट कंक्रीट में डालेंगे तो ये आपको क्या देगा, हाँ, बहुत ही जल्दी सेटिंग देगा। ये शीघ्र जमाव काल जो होता है उसको ये बढ़ा देता है एक्सेलरेटर अगर आप यूज़ करते हैं। इसका जो परसेंटेज रहता है वो एक पॉइंट पाँच से लेकर दो परसेंट जो रहता है इसका परसेंटेज रहता है। अमोनिया जो होता है ये एक्सेलरेटर में नहीं आता है, बाकी ये तीनों क्या है, एक्सेलरेटर ही हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, for compacting plain concrete road surface of thickness less than 20 centimetre we use, हम कौन सा वाइब्रेटर जो होता है उसको यूज करते हैं, इसको यूज करते हैं स्क्रीड वाइब्रेटर जो होता है उसको हम यूज करते हैं। अगला देखिए, point of contraflexure in a beam occur when the bending moment, when bending moment जो होता है वो कहाँ पर होता है, क्या होता है, अपना साइन जो है वो चेंज करता है तब होता है। अगला देखिए, in case of principal axis of a section, कौन सा केस है, प्रिंसिपल एक्सिस जो होता है, तो क्या आंसर रहेगा इस क्वेश्चन के लिए, तो प्रोडक्ट ऑफ मोमेंट इनर्शिया जो होता है वो जीरो होता है, उस केसेस में होता है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारे मोस्ट 31 क्वेश्चन। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।